नमस्कार, मैं क्षितिजा देशमुख बीसीएन न्यूज के प्रदेश के खबरों में आप सभी का स्वागत है। तो डालते एक नजर आज के प्रदेश के खबरों पर। किसानों को राहत देने के लिए खोले गए मड़िहान के संतनगर एनसीसीएफ केंद्र पर फर्जी खतौनी लगाकर लगभग सत्रह हजार कुंतल धान फर्जी किसानों ने बेच दिया है। मामला प्रकाश में आने पर केंद्र प्रभारी समेत 60 लोगों के खिलाफ धोखाधड़ी का मामला दर्ज किया गया। लेखापाल ललन सिंह ने लालगंज थाने में मुकदमा दर्ज किया है। मड़िहाना थाना क्षेत्र के संतनगर एनसीसीएफ केंद्र पर किसानों से धान खरीदने के नाम पर खेले गए खेल का मामला सामने आने पर 60 लोगों के खिलाफ धोखाधड़ी का मुकदमा दर्ज किया गया। इन लोगों ने अमोई गांव के किसान बनकर और फर्जी खतेनी लगाकर सत्रह हजार क्विंटल धान बेचा है। सरकार की मंशा को दरकिनार कर पारदर्शिता को बदनाम करने की साजिश सामने आने पर कार्रवाई की गई। संतनगर क्रय केंद्र पर दूसरे गांव के किसान चकबंदी वाले गांव अमोई पूर्वा का किसान बनकर फर्जी खतौनी की इस्तेमाल कर मनमानी तौर पर धान बेचा है। धान बेचने को लेकर एक तरफ किसान अपनी बारी का इंतजार एक सप्ताह से कर रहे, तो वहीं दूसरी तरफ बिचौलिया के माध्यम से रोज धान बेचा गया। इस प्रकार लगभग सत्रह हजार कुंतल धान की खरीदी की गई। रजिस्टर पर आंकड़ा छिपाकर बिचौलियों द्वारा किसान बनकर ऑनलाइन सात सौ पैंसठ लोगों द्वारा धान बेच दिया गया। मामले की जांच हुई तो प्रशासन के निर्देश पर लेखपाल लल्लन सिंह ने लालगंज थाने में केंद्र प्रभारी समेत कुल 60 किसानों के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया। कुछ दिन पूर्व उपजिलाधिकारी रोशनी यादव द्वारा जांच के दौरान गड़बड़ी पाए जाने पर केंद्र प्रभारी समेत नौ लोगों के विरुद्ध मुकदमा पंजीकृत किया गया।
ये हमारा एनसीसीएफ का एक केंद्र है संत नगर। तो 31 दिसंबर को यहाँ पाँच छः बिचौलियों को पकड़ा गया था, जिसमें आठ लोगों के केंद्र प्रभारी और आठ लोगों के खिलाफ एफआईआर कराई गई थी। फिर संत नगर की सारी खरीद को हमने एग्जामिन किया। वहाँ जितने भी किसानों की खरीद हुई थी अमोई गांव से, अधिकतर खरीद अमोई गांव से हुई थी। अमोई गांव चकबंदी में है। वहाँ जब परीक्षण किया गया तो 59 किसान ऐसे आ, किसान बन करके बिचौलिए बेचे थे, जिनके नाम पे वो ज़मीन पंजीकृत रजिस्टर्ड नहीं पाई गई, जिसको दिखा करके उन्होंने अपना रजिस्ट्रेशन कराया था, जिसके आधार पर उन्होंने विक्रय किया। दूसरा, केंद्र प्रभारी द्वारा एक ही किसान का का जो एक सप्ताह बाद क्रय करना था, हर अगले दिन उसी किसान से खरीद दिखाई गई है। तो इन सब स्थितियों को देखते हुए ये एक फर्जीवाड़ा करने का प्रयास किया गया, जो हमारी पारदर्शी कृषक से खरीदने की जो नीति है, जिसको हम ज़िले में सफलतापूर्वक संचालित कर रहे हैं, उसमें ये एक तरह का की छवि खराब हो रही थी। तो ये पाया गया और इसे जब सत्य पुष्टिकृत हो गया जांच में, तब इस पे उनसठ लोगों और केंद्र प्रभारी के खिलाफ पुनः एफआईआर करा दी गई। केंद्र प्रभारी को इकतीस की एफआईआर में भी है और आज जो एफआईआर हुई उनसठ लोगों के साथ, उसमें भी केंद्र प्रभारी। धान अमाउंट की मात्रा का मतलब नहीं है, मतलब यह है कि उनसे नियम तोड़कर एक सप्ताह में एक बार क्रय होना था, वो हुआ। दूसरा, जो गाटा नंबर उन्होंने पंजीकरण में दिया है वो गाटा नंबर उनके नाम से अंकित नहीं है। तीसरा, जितना रकबा उसका दर्शाया गया है उतना रकबा उसका नहीं है। चकबंदी का गांव है, इसका मैनुअल सत्यापन करा करके उन्हें क्रय करना चाहिए था।
BCN news के लिए मिर्जापुर से अजय दुबे की रिपोर्ट। थाना कोतवाली नगर की फैंटम आठ पर ड्यूटीरत होमगार्ड ओमपाल और कुंवरपाल की सक्रियता एवं तत्परता से चोरी किया गया सामान वैगनआर गाड़ी छोड़कर भागे अभियुक्त। वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक बुलंदशहर द्वारा दोनों होमगार्ड को उत्साहवर्धन हेतु दो दो हजार रुपयों का नगद पुरस्कार प्रदान किया गया, साथ ही उन्हें सम्मानित किया गया। अवगत कराना है कि थाना कोतवाली नगर के फैंटम आठ पर ड्यूटीरत होमगार्ड 207 ओमपाल व होमगार्ड 335 कुंवरपाल की ड्यूटी बीते रात खुर्जा गेट चौकी क्षेत्र अंतर्गत मामन चुंगी पर थी। इसी समय करीब प्रातः चार बजे के आसपास एक कार आवास के विकास की तरफ से आती दिखाई दी, जिसको दोनों फैंटम कर्मियों द्वारा रुकने का इशारा किया गया तो गाड़ी में सवार व्यक्ति गाड़ी को तेजी से पीछे मोड़ने का प्रयास करने लगा। दोनों होमगार्ड द्वारा तत्परता से गाड़ी की घेराबंदी की गई और गाड़ी में सवार व्यक्ति को गाड़ी को मामन चुंगी के पास छोड़कर फरार हो गए। उक्त वैगनार गाड़ी को चेक किया गया तो गाड़ी से दो बैटरी, दो इन्वर्टर और एक एलईडी सोनी बत्तीस इंच, एक रूम हीटर, एक रूम हीटर, एक म्यूजिक बेस्ट ट्यूब बरामद हुए। प्राप्त जानकारी करने पर ज्ञात हुआ कि उक्त बरामद सामान रात्रि में फरार अभियुक्तों द्वारा आवास विकास चौकी क्षेत्र से तीनों घरों से चोरी की गई थी। ड्यूटीरत होमगार्ड की सक्रियता एवं तत्परता से चोरी किया गया सामान गाड़ी से बरामद करने पर वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक बुलंदशहर संतोष कुमार सिंह द्वारा दोनों फैंटम कर्मियों की भूरी भूरी प्रशंसा करते हुए उत्साहवर्धन हेतु दो दो हजार रूपए नगद पुरस्कार दिया गया। पुरस्कृत किए गए कर्मचारियों का नाम होमगार्ड 207 ओमपाल थाना कोतवाली नगर और होमगार्ड 335 कुंवरपाल थाना कोतवाली है। बुलंदशहर से BCN news के लिए जावेद खान की रिपोर्ट। प्रदेश की खबरों में रुख करते हैं बिहार की खबरों का। कटिहार जिले में मनसाही थाना क्षेत्र अंतर्गत साहिबनगर गांव के ग्रामीण इन दिनों बिजली से काफी परेशान हैं। बता दें कि कई ग्रामीणों के घर के ऊपर से 11,000 किलोवाट की बिजली की गुजर रही है और कई जगह बिजली की तार पेड़ों से सटे हुए हैं, जिसके कारण ग्रामीणों को कई बार करंट लग चुका है। इस समस्या को लेकर यहाँ के स्थानीय ग्रामीण बिजली विभाग को कई बार शिकायत भी कर चुके हैं, लेकिन अब तक इस बिजली विभाग द्वारा ध्यान नहीं दिया गया। बता दें कि बरसात के मौसम में यहाँ पर काफी भयावह स्थिति रहती है, क्योंकि बारिश के समय सटे हुए पेड़ से करंट जमीन तक पहुंच जाती है और लोगों को करंट लगती है। बिजली विभाग के लापरवाही के कारण अब तक इस तार को नहीं हटाया गया, जिसका खामियाजा यहाँ के ग्रामीणों को भुगतना पड़ रहा है।
समस्या यही है कि गाछ के ऊपर में यंग तार है और गाछ के नीचे हम लोग रहते हैं, बच्चा छोटा छोटा है, हम क्या कैसे कि अर्थिंग पकड़ लिया हमको एक मरतबा जी। कोई नहीं सुनता है, कोई नहीं कहता है, कोई बात कोई सुनवाई नहीं होता है।
बताओ आप।
जिसको कहते हैं कि वही कहता है कि पैसा लगेगा तब हटेगा।
कौन सा जगह है? कौन सा जगह है?
हाँ, ये मनसाही साहब नगर मनसाही नौ नंबर।
कौन सा जगह है?
ये समस्या हो रहा है कि हमारे घर के ऊपर से ग्यारह हजार तार चला गया है।
जी।
उसके बाद में कुछ करते हैं, केला के पेड़ है, गाछ वृक्ष है, सड़ सड़ जाता है। उसके बाद में हम एगो केला के गाछ गए काटने के लिए तो हमको भी लग गया करंट। हाँ, कंप्लेंट किए लेकिन कोई सुनवाई नहीं किया।
क्या बोलता हूँ? कोई सुनवाई नहीं कर रहा है।
नहीं,
कौन सा जगह है?
ये मनसाही मुसहरी टोला ग्यारह नंबर वार्ड, ग्यारह हजार मनसाही मनसाही मुसहरी टोला साहेब नगर पंचायत नौ नंबर वार्ड।
ये तार कितना कितना कौन सा तार है?
INBCN NEWS के लिए कटिहार से विमल कुमार की रिपोर्ट। कटिहार में बेरोजगारी का आलम यह है, पढ़े लिखे युवा टोटो चलाने पर विवश है। आज उन्हें ट्रैफिक प्रशासन द्वारा लगभग कटिहार के सड़कों पर वन वे करने के कारण काफी दिक्कतें हो रही है। टोटो चालकों ने हमें बताया कि उन्हें काफी परेशानी हो रही है, उन्हें ठीक से अब सवारी तक नहीं मिलती और उन्होंने जो टोटो लोन पर लिया है उसको लोन चुकता करने में भी परेशानी हो रही है और इसी टोटो को चलाकर अपने परिवार का भरण पोषण करते हैं। आज उन्होंने टोटो स्ट्राइक किए है और हमें अपने बीच सभी भाइयों ने बुलाया और अपनी परेशानी भी बताई है। हमने तुरंत ट्रैफिक प्रशासन से बात की और हमने उन्हें कहा कि मैं ये जानता हूँ शहर में ट्रैफिक की समस्या है, उसका कारण ये टोटो चालक नहीं कटिहार के जनप्रतिनिधि है जो अब तक कटिहार में फ्लाई ब्रिज का निर्माण नहीं करवा सके। हमने जिला प्रशासन से भी कहा कि आपस में समन्वय स्थापित कर ट्रैफिक की समस्या ना हो और टोटो चालक भी अपनी रोजी रोटी चला सके, क्योंकि यह टोटो चालक हमारे शहर के अंग है। INBCN NEWS के लिए कटिहार से विमल कुमार की रिपोर्ट। corona के बाद अब दिल्ली में फैले बर्ड फ्लू की दहशत ने नॉनवेज खाने वालों को भी चिंता में डाल दिया है। नॉनवेज फूड से जुड़े कारोबार पर भी अब इसका असर साफ नजर आने लगा। मीट शॉप्स पर चिकन की डिमांड जहां एकदम से गिर गई, वहीं मटन की डिमांड अचानक इजाफा हो गया है। इसके चलते चिकन के दाम कम हो गए तो वहीं मटन के दाम बहुत तेजी से बढ़ रहे हैं। मीट कारोबारियों का मानना है कि गाजीपुर मुर्गा मंडी को बंद किए जाने के बाद अगले दो तीन दिनों में रेट्स और ज़्यादा बढ़ेंगे। चिकन जहां मार्केट से पूरी तरह नदारद हो जाएगा, वहीं अचानक बढ़ी डिमांड की वजह से मटन के दामों में और ज़्यादा बढ़ोतरी होने की संभावना है। बर्ड फ्लू का असर नॉनवेज परोसने वाले रेस्टोरेंट पर भी पड़ रहा है। इनमें ग्राहकों की संख्या कम हो गई। वहीं मुर्गा कारोबारियों पर इसका गंभीर असर पड़ रहा है, जिसके चलते मुर्गा कारोबारियों का कहना है कि पहले corona और अब बर्ड फ्लू से हमारी आर्थिक स्थिति पूरी तरह से गिर चुकी है। पहले से खरीदी हुए मुर्गों को 30 से 40 रुपए में बेचना पड़ रहा है, जिससे काफी नुकसान उठाना पड़ रहा है। वहीं कुछ कारोबारियों ने तो अपनी दुकान को बंद ही कर दिया है।
मैं यहाँ चिकन फ्राई का काम करता हूँ और इस समय जो है बहुत ही ज़्यादा दिक्कतें सामने आ रही हैं हमारे। कोई कस्टमर हमारे पास नहीं आ रहा है और ना ही हमारे पास कोई माल है, नहीं मार्केट में माल मिल रहा है। इसमें खाने तक को बहुत ज़्यादा परेशान है, बीवी बच्चे सभी लोग बहुत ज़्यादा हालत ख़राब है हमारी।
वो पड़ा है।
बहुत बड़ा फ़र्क पड़ा है यहाँ पे, बहुत ही ज़्यादा असर पड़ा है इस चीज़ के बारे में। और जो है कस्टमर बिल्कुल ही आने से इनकार कर रहे हैं और ना ही हमारे पास अब जब कोई गुजारा ही नहीं है तो हम क्या कर सकते हैं इसमें बताओ।
अच्छा चिकन सर
अब कोई माल मिल नहीं रहा है कहीं पे, नहीं हम बेच पा रहे हैं, नहीं हमारा कोई गुजारा हो रहा है, हमें कोई काम करने की कोई व्यवस्था। हाँ अब देखो इसके बाद अब कुछ सहारा मिलेगा, उन्होंने बताया है दस दिन के लिए। अब दस दिन के बाद देखो क्या इसकी में हमारी मांग यही है कि ये बीमारी सारी ख़त्म करी जाए और हमारा जो रोज़गार पहले चल रहा था उसी तरीके से चलना चलना चाहिए।
आप लोगों की कोई मांग है छोटी मोटी?
इससे पहले तो काम सही था, मगर फिर उसके बाद लॉकडाउन में बहुत बड़ी परेशानियाँ आई थी। फिर हम लोग यहाँ से गाँव चले गए थे, बहुत ज़्यादा पैदल यहाँ से गए हैं, बहुत ही ज़्यादा परेशानी गुजारना पड़ी हमारे लिए।
सेवेंटी परसेंट असर है, बहुत ज़्यादा असर है इस पर हमारा दुकान का। कस्टमर आ तो रहे हैं पर ख़रीद कोई नहीं रहा। मेरे वो तो है, वो तो बिल्कुल आपके हम तो मुर्गे सामने हैं, पर इसके कोई ऐसा इसमें कोई बीमारी विमारी कुछ नहीं है।
क्योंकि आप लोग तो मुर्गे के सामने बिल्कुल रहते हैं, काटते पीटते हैं। हम्म।
खामा खाई की अफवाह फैला रखी है ये।
हम्म।
कस्टमर लेके तो जाते हैं पर कम खाते हैं। बहुत असर पड़ा है इसके ऊपर, सेवेंटी परसेंट असर पड़ा है। लॉकडाउन से पहले तो बहुत अच्छा काम था, और जब लॉकडाउन आया तो बहुत असर पड़ा है इसके अंदर। माल भी सस्ता हुआ था पर वो मज़ा नहीं आया काम करने में। हमारे लिए तो कोई गाइडलाइन जारी हुई नहीं है। अब सरकार से हमारी ये विनती है कोई हमारे लिए कुछ काम करे, कुछ करवाए हमारे लिए, तभी हमारे लिए अच्छा है। दुकान का किराया वराया तो कुछ नहीं निकल पा रहा और जेब से डालना पड़ रहा है हमें।
हो रहा है आपका।
टाइम वेस्ट हो रहा है बिल्कुल भी।
BCN news के लिए दिल्ली से ब्रजेश कुमार की रिपोर्ट। BCN news के प्रदेश की खबरों में वक्त चला यही रुकने का। ताज़ा खबरें देखने के लिए आप देखते रहिए BCN news. नमस्कार।